दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग? और मैं हूं आपका दोस्त और होस्ट सौरभ जैन। फिर दोबारा स्वागत करता हूं आपका CP Smart Classes में। और आज हम बात कर लेने वाले हैं दोबारा फंडामेंटल राइट के बारे में, ठीक है। फंडामेंटल राइट इस समय पर टॉपिक चल रहा है, इस समय पर सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक चल रहा है, जिसके बारे में हर एक सामान्य नागरिक को पता होना चाहिए कि उसका कोई भी जो है मौलिक अधिकारों का हनन न कर पाए। कोई भी कुछ भी कह देता है आसानी से और आप जो है घबरा जाते हैं, तो ऐसे में डरने की बिल्कुल बात नहीं है, क्योंकि आप जो है पढ़ेंगे और तभी आगे बढ़ेंगे, ठीक है ना। आगे देख लेते हैं, मैं आपको बता देता हूं एक बात कि Telegram ग्रुप से भी जुड़ सकते हैं, Whatsapp ग्रुप से भी जुड़ सकते हैं, हमारे से Facebook से, ट्विटर और इत्यादि के माध्यम से आप जो है CP Smart Classes के नाम से सर्च कर लीजिएगा। बाकी डिस्क्रिप्शन में जो है लिंक दे रखी है, वहां से आप पीडीएफ और अन्य नोट्स भी रोजाना के BEO की क्लासेस भी चल रही हैं इस पर, वो सारी चीजें भी देख सकते हैं। तो मैं बात कर लेता हूं, इससे पहले जो हमने बात की थी वो बात की थी आर्टिकल 21 के बारे में। आर्टिकल 21 क्या कहता है, राइट टू लाइफ और पर्सनल लिबर्टी के बारे में बात की थी, ठीक है ना। उसके बारे में थोड़ा सा बस एक एक लाइन में बता देता हूं। राइट टू लाइफ, जीने का अधिकार है। देखिए जैसे क्या होता है कि कभी-कभी जैसे मान के चलिए आप जा रहे हैं और खंबा गिर गया, आपके पैर वगैरह पे लग गई या कुछ हो गया, तो ऐसी ही क्या है उस एवज में आप आर्टिकल 21 के तहत केस कर सकते हैं। उसमें क्या होता है कि आर्टिकल 21 के तहत जैसे ही आप केस करेंगे तो राज्य को नौकरी तक देनी पड़ जाती है। क्यों? क्योंकि भैया देखो, आपने तो क्या हुआ कि खंबा गिर गया, क्यों खंबा क्यों गिरा भैया? क्योंकि सरकार ने आपसे जो टैक्स लिया है उसके उससे ही किसी को टेंडर दिया होगा, बहुत अच्छे से परख के जांच के, ठीक है ना। तो ऐसी स्थिति में अगर वह गिर जाता है तो इसमें जो है दिक्कत वाली बात हो जाती है और फिर उस एवज में सरकार को जो है नौकरी तक दे देनी पड़ती है आपको। किसी भी चीज में जो है आपको अगर कुछ भी कोई भी परेशान कर रहा है, कुछ भी कर रहा है, राइट टू लाइफ यानी कि जीने का अधिकार के तहत केस कर दीजिए। सबसे ज्यादा अब जैसे मान के चलिए आधार लिंक का एक मुकदमा आया था, उसमें क्या हुआ था कि लोगों ने जैसे ही आधार लिंक हुए थे ना, तो इंफॉर्मेशन जो है किसी ने एक पिटीशन फाइल की, ठीक है ना। तो पिटीशन में क्या लिखा था कि इंफॉर्मेशन जो है बढ़ जाएगी, निकल जाएगी, किसी के हाथ लग जाएगी गलत तरीके से, तो जो है आधार को ये तो हमारा अधिकार है। तो सुप्रीम कोर्ट में जो है केस किया गया, क्योंकि आधार में जो है पर्सनल इंफॉर्मेशन होती है। और देखिए जिन्होंने ये केस लगाया ना वो तो उनके खुद के काम की नहीं है कोई, मतलब अगर को मान के चलिए कोई लड़की अभी मोबाइल नंबर मांगे, ठीक है ना, जोक सबाट, तो आसानी से वो दे देंगे। लेकिन ऐसी स्थिति में देखिए पर्सनल जो इन्फॉर्मेशन है वो पर्सनल इन्फॉर्मेशन है, ठीक है ना। जुडिशरी की बात करूं, अगर कानूनन बात करता हूं तो वो पर्सनल इन्फॉर्मेशन ही है, ठीक है। उसके आधार पर जो है किसी को भी जो है हाथ नहीं लगाया जा सकता, ठीक है ना। और इसमें मैं, मैं बताऊं एक चीज, डाटा जो है ना तो वो अगर किसी के हाथ लग गया मान के चलिए गलती से भी, तो वो तो ऐसी तैसी कर देगा। अभी इससे पहले 8-10 साल पहले क्या होता था, 8-10 साल पहले, पहले आपने देखा था कितने सारे मैसेज आते थे, कंपनियों के कॉल आते थे, तो डीएनडी आया था ना, डू नॉट डिस्टर्ब, ठीक है ना। तो इस एवज में बात की गई है। और एक चीज बता दूं आपको, आर्टिकल 20 और 21 के बारे में मैंने बताया था कि आर्टिकल 20 और 21 जो है 20 और 21 ये जो अधिकार है ना, वो 20 की बात करूँ तो वो सिटीजनशिप और नॉन सिटीजनशिप के लिए है, लेकिन 21 और 20 दोनों की बात करूँ तो वो उसे इमरजेंसी में भी नहीं हटाया जा सकता, ठीक है ना, किसी भी तरीके की इमरजेंसी में नहीं हटाया जा सकता आर्टिकल 20 और 21, ठीक है। इससे पहले हम आर्टिकल की अगर अभी तक आपने वीडियो नहीं देखी है तो बहुत अच्छे से समझाने का प्रयास किया है मैंने, उसमें जाकर देखिए, आपको अच्छा लगेगा, ठीक है ना। आगे बात कर लेते हैं हम किस बारे में कि आर्टिकल 21 ए के बारे में, राइट टू लाइफ और राइट टू लाइफ के आर्टिकल 21 ए में क्या लिखा हुआ है, राइट टू एजुकेशन है ना, राइट टू एजुकेशन है ना, आरटीई, आरटीई तो क्या है, राइट टू एजुकेशन, किसी भी बच्चे को जो है शिक्षा का अधिकार है ना, तो शिक्षा का अधिकार है तो वो किस तरीके से है, क्योंकि भैया देखिए हर कोई को जो है मजबूरी तो मजदूरी तो हम करा नहीं सकते। अगर शिक्षा का अधिकार है उसको शिक्षा पाने का वास्तविकता में अधिकार है, क्यों? क्योंकि अगर एजुकेशन होगी उसको, ठीक है ना, तो अगर उसको एजुकेशन होगी तो वो कुछ भी काम कर सकता है, यानी कि ये भी आपके जीने के अधिकार है, इसीलिए इसको जो है आर्टिकल 21 ए में जो है शामिल किया गया था। आर्टिकल 22 की बात कर लेता हूं मैं, वारंट, देखिए इसमें क्या होता है, आर्टिकल 22 में जो लिखा हुआ है ना, कुछ मामलों में गिरफ्तारी व निरोध से बचाव, गिरफ्तार किए गए किसी भी व्यक्ति को सूचित किए हिरासत में नहीं लिया जाएगा, जैसे ही गिरफ्तारी होगी आधार बनाया जाएगा और ना ही उसे उस ना और उसे जो है परामर्श के अधिकार से वंचित नहीं किया जाएगा, है ना, और अपना जो है पक्ष रखने का मौका मिलेगा, उसे विविध व्यक्ति से मिलने भी दिया जाएगा। अगर मान के चलिए कल को आपको पुलिस ले जाती है तो पहले आएगी आपके पुलिस जो है और बाकायदा आपको बताएगी कि किस आधार पर आपको जो है, जैसे फिल्मों विल्मों में आपने देख लिया होगा कि आई और वैसे ही उठा के ले गई, नहीं, वास्तविक जीवन में ऐसा नहीं होता है। वारंट दिखाएगी पहले, सूचना देनी पड़ेगी पुलिस को कि किस आधार पर आपको जो है अरेस्ट किया जा रहा है, फिर उसके बाद जो है वकील आप जो है कंसल्ट भी कर सकते हैं, आप कह सकते हैं, तो वो पुलिस वाला जो वो है आपसे कह देगा कि चलिए पहले थाने चलिए, वहां से फिर जो है कंसल्ट कर लेंगे। तो आप जो है लॉयर वॉयर को, अब देखिए स्थिति बदल चुकी है, बहुत सारे लॉयर हैं देश में, तो किसी भी लॉयर को अगर आप बता देंगे इस तरीके से तो कोई भी आपके साथ जो है इतना बुरा नहीं होने देगा कभी भी, ठीक है ना। तो वारंट जो है अगर दिखाएगा पहले और फिर जब उसके बाद थाने ले जा सकता है बस। इसमें बात कर लेता हूं मैं दूसरे आर्टिकल की, ठीक है ना, इसमें ही टू दूसरा कौन सा है, दूसरे की बात करें तो वो है जो है 24 घंटे के अंदर अंदर मजिस्ट्रेट के सामने पेश किया जाएगा, चाहे कोई भी हो। देखिए सैटरडे संडे पड़ जाए तो बात अलग है क्योंकि छुट्टी हो जाती है, लेकिन 24 घंटे के अंदर अंदर उसको एफआर यानी कि फाइनल रिपोर्ट बना के देनी पड़ेगी कि किस आधार पर जो है, फाइनल रिपोर्ट तो खैर बात की बात है, किस आधार पर जो है इसको हिरासत में लिया गया है, तो और उसके बाद क्या है व्यक्त अवधि में अधिक समय के लिए नहीं रखा जा सकता उसको 24 घंटे से ज्यादा, ठीक है, 24 घंटे से में नहीं रख सकता था, ठीक है ना। 24 ये क्यों, क्योंकि ये भी आपका जो है अधिकार है 24 घंटे। अगर जैसे मान के चलिए कोई कहता है कि झूठे केस में फंसा दे कोई, तो आज स्थिति बदल चुकी है, 24 घंटे के अंदर अंदर जो है जज के सामने रखाना पड़ेगा, और झूठे केस में तो छोड़िए, किसी भी तरीके से आपसे पंगा लेने तक के लिए नहीं सोचेगा, क्योंकि उसके तो नौकरी के वांदे हो जाएंगे साहब।
पहले एफआईआर लिखेगा, फर्स्ट इंफॉर्मेशन रिपोर्ट, फिर उसके बाद प्री प्राइमरी रिपोर्ट लिखेगा, फिर सेकेंडरी, फिर इस तरीके से फाइनल रिपोर्ट। बहुत ज़्यादा केस जब बढ़ जाता है फिर उसके बाद जो है धीरे धीरे जो है फाइनल रिपोर्ट कब कब सबमिट करेगा, जब एविडेंस हो जाएंगे उसके बाद। तो इस तरीके से जो है ये ध्यान रखिएगा, ठीक है। इसमें से जो है क्वेश्चन बनता है तो वो क्या बनेगा कि आप किस आर्टिकल के अंतर्गत आपको अधिकार दिया गया है कि 24 घंटे के अंदर अंदर जो है आपको मजिस्ट्रेट के सामने पेश किया जाएगा, तो वो जो है आर्टिकल 22 की बात करेंगे हम। आर्टिकल 21 बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट था, उसको ध्यान रखिएगा। मानव और बाल श्रम का निषेध, ठीक है ना। मानव और बाल श्रम की बात कर लेते हैं। देखिए किसी भी व्यक्ति से आप कुछ भी नहीं कराएंगे, कोयले की माइन हो या किसी भी तरीके से देखते हैं ना आजकल छोटे छोटे बच्चे चाय वालों के पास होते हैं, तो जो है इसको जो है कानूनन जो है ट्रैफिंग अगर करा रहे हैं किसी भी तरीके की, ठीक है ना, फोर्स कर रहे हैं किसी भी राज्य द्वारा, किसी भी जो है कानून एक तरीके का लगा रहे हैं उसके ऊपर या कि फोर्स कर रहे हैं, तो ये कानूनन जो है अपराध है साहब। किसी भी व्यक्ति के ऊपर आप हस्तक्षेप नहीं कर सकते। और जो है दूसरी चीज़ जो है मेन इंपॉर्टेंट चीज़ जो इसमें है आर्टिकल 23 में, वो ये है कि आप जो है किसी भी तरीके से उस व्यक्ति के खिलाफ जो है दंड फोर्स नहीं कर सकते हैं, किसी जबरन किसी कार्य नहीं करवा सकते हैं, कानूनन जो है दंडनीय अपराध है, ठीक है। और मानव की तस्करी नहीं कर सकते हैं। देखते हैं ना किडनी विडनी वाले आजकल बहुत सारे केस चलते हैं कि किसी ने किडनी वो कर ली और ये कर ली, ह्यूमन ट्रैफिकिंग, ठीक है ना, ट्रैफिकिंग, इसकी बात कर रहा हूँ मैं। आर्टिकल 23 के अंतर्गत आता है। सेकंड में क्या कहता है, कोई भी राज्य सार्वजनिक उद्देश्यों के लिए अनुवाद सेवा प्रदान करने की सेवा रोकेगा, करने से नहीं रोकेगा। ऐसी सेवा को लागू करने से राज्य धर्म, जाति, वर्ग इसके आधार पर भेदभाव नहीं करेगा। अब ऐसा नहीं हो सकता देखिए कि आप तो छोटे इसके इस जगह के हैं, उस जगह के हैं, आप इस जाति से हैं तो आप ये काम करिए। कोई भी किसी भी तरीके का जो है राज्य जो है किसी भी एक पर्टिकुलर व्यक्ति पर कुछ भी वो कंपलसरी नहीं करेगा सर्विस, कोई रोक नहीं सकता हमको किसी भी तरीके की सेवा लेने से, है ना। चाहे आप किसी भी जाति से हो, किसी भी धर्म से हो, किसी भी आधार पर जो है भेदभाव नहीं कर सकता है। हमेशा ध्यान रखिएगा इस चीज को, अपने आर्टिकल को समझो, अपने Fundamental Rights को समझो, क्योंकि ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। लोग आपको जो है पागल बनाएंगे, लेकिन अगर थोड़े से भी पढ़े लिखे हैं ना आप, तो आप ऐसी तैसी कर देंगे उसके सामने वाले की, कोई भी मूर्ख नहीं बना पाएगा आपको। आर्टिकल 24 की बात कर लेता हूं दोस्तों। बच्चों को कारखानों में नियोजन का प्रतिषेध है। 14 वर्ष से कम उम्र के बच्चे को किसी भी कारखाने, बाल श्रम या किसी भी जानलेवा खतरनाक रोजगार में शामिल नहीं किया जाएगा। क्यों भैया? क्योंकि देखिए 14 साल से कम उम्र के बच्चों की जो है, 6 से 14 साल की उम्र के बच्चों की आर्टिकल 21 ए के तहत जी, किस चीज का अधिकार है? 21 के तहत तो जीने, जीने का अधिकार है और राइट टू एजुकेशन एक्ट है ना, कौन सी सन में आया था वो कमेंट करके बताइएगा, ठीक है। राइट टू एजुकेशन एक्ट जो है, और उसमें क्या है, 21 ए में एड ऑन किया गया था इसको, किस लिए कि 14 वर्ष से कम उम्र के बच्चों की जो है पढ़ाई के लिए आवश्यकता है, तो इसलिए उनको फ्री ऑफ कॉस्ट जो है पढ़ाई की आवश्यकता होती है, इसलिए जो है पढ़ाई उन्हें जो है कंपलसरी किया गया है कि 6 से 14 साल के बच्चे को जो है हमारा राइट टू एजुकेशन, ठीक है ना, अधिकार है एजुकेशन लेने का। इसलिए आपके आसपास कभी भी कोई भी व्यक्ति दिखता है आपको जो कि एजुकेशन लेना चाहता है, तो उस व्यक्ति को हमेशा मदद किया करें।
25 की बात कर लेता हूँ, देखिए इसके बारे में कल बात कर लेंगे हम, क्योंकि बाकी एक मैं क्लोज बता देता हूँ आपको। फ्रीडम ऑफ कॉन्शियस ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि देखिए देश में इस समय पर हाल तुरंत तुरंत छोटी छोटी चीज़ों पर हिंदू मुस्लिम बन जाता है। कोई भी धर्म के बारे में बात कोई भी होती है तो सारे लोग ज़्यादातर घबरा जाते हैं। क्यों घबरा जाते हैं आपने देखा होगा। तो किस आधार पर जो है चीज़ें होती हैं वो सारी चीज़ें हम 25 से लेके 28 तक बात करेंगे धर्म से रिलेटेड, ठीक है ना, आर्टिकल्स के बारे में किस तरीके से किस आधार पर जो है हमें ये सुविधाएं प्रदान की गई हैं जिसके तहत हमारे किसी मामलों में कोई हस्तक्षेप नहीं कर सकता। आपने देखे होंगे ना मदरसे वगैरह खुल जाते हैं या कोई भी व्यक्ति जो है अपने धर्म की किसी भी तरीके से प्रैक्टिस कर सकता है। तो 25 से लेकर 28 तक एक बार रिवीजन कर लेते हैं जल्दी से। आर्टिकल देखिए 12 के बारे में क्या बताया था मैंने, एक फर्स्ट में क्या बताया था यूनियन और स्टेट, ठीक है ना। और उसके बाद 5 से लेकर 12 तक क्या बताया था सिटीजनशिप, ठीक है, 11 तक, 5 से 11 तक सिटीजनशिप। फिर उसके बाद क्या बताया था 11 के बाद 12 से लेकर 35 तक जो है फंडामेंटल राइट पढ़ रहे हैं हम, इसमें भी डेफिनेशन है बारह में, ठीक है ना। चौदहवें में क्या है राइट इक्वलिटी बिफोर लॉ, और पंद्रहवें में क्या है, पंद्रहवें की बात कर लेते हैं तो पंद्रहवें में है हमारा क्या डिस्क्रिमिनेशन को लेके है, किसी भी तरीके का भेदभाव नहीं होना चाहिए धर्म, जाति, नस्ल, लिंग और प्लेस ऑफ बर्थ के आधार पर, ठीक है। सोलहवें की बात कर लेते हैं, सोलहवें में क्या है आप बताइए जल्दी फटाफट, ठीक है ना, आरक्षण को ही लेके था ना नौकरी वगैरह में, ठीक है। और सत्रहवें की बात कर लेते हैं अनटचेबिलिटी, यानी कि क्या छुआछूत नहीं होगा किसी भी तरीके का। अठारहवें की बात कर लेते हैं, अठारहवां क्या था, अठारहवां था हमारा क्या, जल्दी बता दीजिए आप कमेंट करके बताइए फटाफट। अठारहवां आपके ऊपर छोड़ दिया है मैंने, ठीक है। उन्नीसवां जो बात कर लेता हूँ फंडामेंटल राइट, क्या क्या जीने का अधिकार है, किस किस चीज़ों का अधिकार है, हमारे खुद स्वतंत्र रूप से बोलने का अधिकार है, ठीक है, संघ बनाने का अधिकार है। इस तरीके से छह क्लॉज है उसमें, देख लीजिएगा उनको एक बार, पुरानी वीडियो इससे पहले वाली वीडियो देखेगा उसमें आराम से पता पड़ जाएगा। इक्कीस की बात की थी, ठीक है, इक्कीसवें में क्या है, बीस में, बीस में जो है अपने बताया गया है कि किसी भी जो है एक ही चीज के लिए दो बार ऑफेंस नहीं किया जाएगा किसी भी व्यक्ति को, ठीक है ना। इक्कीसवें में क्या बताया गया है, इक्कीसवें में बताया गया है राइट टू लाइफ, जीने का अधिकार, ठीक है। बाईसवें में क्या बताया गया है जल्दी बताइए फटाफट, ये देखिए बाईसवां आपके सामने ले आता हूं मैं, ठीक है ना। गिरफ्तारी और किसी भी तरीके की जो है अगर होगी तो उससे पहले वारंट दिखाना पड़ेगा, सूचना देनी पड़ेगी, 24 घंटे के अंदर अंदर मजिस्ट्रेट के सामने पेश करना पड़ेगा, ठीक है। मानव तस्करी को लेकर तेईसवें में है और चौबीसवें की बात कर लेते हैं तो इसमें चौदह साल से कम बच्चों के लिए जो है खतरनाक जगहों पर किसी पे भी जो है नहीं भेजा जाएगा, उसमें शामिल नहीं किया जाएगा, ठीक है। पच्चीसवें से अट्ठाईस तक, ठीक है, आर्टिकल जो है धर्म को लेकर है। तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।